और चलिए इस बक्ती बड़ी ख़बर आपको बता दे जहाँ पर मध्यप्रदेश राजिस्थान 36 गड़ और तेलंगाना में मतगड़ना थोड़ी देर में होगी एबियम में कैद है प्रतियासियों की किस्मत थोड़ी देर में बोटों की गिंती के जाएगी आज सुबह 8 बजे से मतगड़ना होगी बता दे की आज होगा प्रतियासियों की किस्मत का फैसला इस बक्त की बड़ी ख़बर मध्यप्रदेश तेलंगाना राजिस्थान 36 गड़ में होगी मतगड़ना और मतगड़ना इस्थल पर सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये हैं स्वासन प्रशासन ने और बता दे की मध्यप्रदेश राजिस्थान 36 गड़ और तेलंगाना में आज मतगड़ना होगी थोड़ी ही देर में अधिडिप्रदेश की 230 गड़ान सबसीटों पर मतगड़ना शुरू हो जाएगी तेलंगाना की 119 विधान सबसीटों पर मत गर्ना होनी है और 36 गरकी 90 विधान सबसीटों पर आज मत गर्ना होगी सुबह की जाएकी सुबह 8 बजे से मत गर्ना के जाएकी कि दो पहर तक कष़ारी डेंडल साफ मोनेगीмотря में कैद आज परती산ियों की किसमत का है एबियम के पिटारा खुलेगा और आज होगा तक्तियासियों की किस्मत का फैसला एबियम का पिटारा कुछ ही देर में खुलने वाला है और आपको बता दें कि मत गड़ना इस थल पर सुरक्षा के लिहाज से कड़े इंतज़ान किये है स्वासन प्रशासन की कड़ी नज़र है तो मध्यप्रदेश, राजिस्थान, चुटिस गड़ और तिलंगाना में आज मत गड़ना मध्यप्रदेश की 200 विधान सबसीटों पर आज मत गड़ना है थोड़ी ही देर में तस्मीर है साफ हो जाएगी और राजिस्थान की 199 विधान सबसीटों पर मत गड़ना है कुछ ही देर में बस 8 वजे से बोटिंग शुरू हो जाएगी और तिलंगाना की 119 विधान सबसीटों पर मत गड़ना है और इसके अलावा 36 गड़की 90 में धान सबसीटों पर मदगरना है सुभे 8 बजे से सभी 4 राज्यों की मदगरना शुरू हो जाएगी और दो पहर तक तस्बीर साफ हो जाएगी किसकी ताज पोशी होनी है और EBM में प्रतियासियों की किसमत का फैसला कैद है आज EBM का पटारा खुलने बाला है और सभी प्रतियासियों की किसमत का फैसला आज हो जाएगा